धन्दन सत्कुरू तेरा श्यास्रा शिरी हरनागदास उत्तर शिरी दौलत्रां काप करी वाला जिल्ला सर्सा से चैन्चा मस्तानाजी महराज की अपनी सचकनवासी चाची परकास देवी पती सचकनवासी सूबाराम पर हुई रहमत का भर्नन करता है मेरी चाची परकाश देवी तथा चाचा सूबाराम दोनों का चैन्चा मस्तानाजी महराज पर द्रड विश्वास था दोनों तेरा सच्चा सौदा में सेवा करते थे जब परकाश देवी दरवार में सेवा के लिए आया करती थी तो वे अक्स अपनी चुन्री के पल्लू में कागज मेल वेट कर पीसा हुआ काला नमक बै काली मिर्च बांद कर अपने साथ रखा करती थी जब शैंचा जी मूली बग्यारा खाते तो वे अपने पल्लू में बंदा नमक मिर्च शैंचा जी के आगे कर देती तथा अरज करती साइन जी जहन नमक मिर्च ले लो इस तरह की सेवा से बहर खुशना प्राव्ट करती करीब उनिस सोच पंजा में कुल मालिक के बिदान अनुसार उसका अंतिम समया नजदी का गया उसके कोई संतान नहीं थी कुछ दिन उसे थोड़ा थोड़ा वखा रहा बहर हर समया मालिक सत्गुर की ही बतें किया करती थी किसी गैर सत्गी से उसका मन नहीं मिलता था कोई भी सत्गी जा दरवार का सेवादार उनके गर जाता तो बे उसे मालिक की बात सुनाये बिना जाने न देती चाहे रोटी पानी की भी खूब सेवा करती एक रात उसने अपने पती सुबाराम को कहा कि मुझे बुखार है मुझे दरवार से पानी ला कर दो सुबाराम ने कहा कि रात का समया है दरवार में दरवाजे बंद हैं मैं कहां से पानी ला कर दों बे जिद करने लगी कि मुझे अभी दरवार से पानी ला कर दो सुबाराम ने अपने प्रोस में रहने वाले प्रेमी शंबूराम को अपने साथ लिया और उसे परकाश देवी की इच्छा बताई दोनों ने आपस में विचार किया कि अपने नजदीक बने मंदर से पानी ले आते हैं और उसे कह देंगे कि जह दरवार का पानी है देहे मंदर से पानी लेकर घर पहुंचे तो परकाश देवी बोली कि जह दरवार का पानी नहीं है मैं नहीं पीती तुम मेरे साथ ठगी करते हो तुम तो दर्वार गे ही नहीं दर्वार जाओ वहां से पानी लेका रहो उन्होंने परकाश देविक को कहा कि दर्वार के गेट बंद हैं हम क्या कर सकते हैं बहे बोली साई जी निमो के पास खड़े हैं जाओ तुम्हें पानी मिल जाएगा फिर बहे दोन्यों शा मस्ताना जी दाम में चले गए ओस समया छैंचा जी निमो के पास खड़े थे सुबा राम ने चैंचा जी को नमन करते हुए नारा बोला और कहा साइन जी एक अरज है तो घटगट की जानने बाले अंतर जामि, सर्बिसमर्थ, दातार जी बोले तेरी अरज-बरज कबूर नहीं होती, तेरी अरत को हमने ले जाना है तो सूबाराम ने बाहर तैंकी से पानी भर लिया और गर ले आया परकाश देवी ने दहे पानी पिया सूबा के तीन बजे उसने सूबाराम को कहा दर्वाजा खोलो साई जी आएं है सूबा राम ने करोध में कहा कि साई जी बाहा सच्चा सौदा में तो दर्शन नहीं देते जहां टिबे पर तेरे गर कहां से आ गए इतने में दर्वाज्जे से अच्छानक अबाज आई और दर्वाज्जा अपने आप खुल गया दर्वाज्जा खुला तो सूबा राम ने भी देखा परांतू उसे शेंचा जी के दर्शन नहीं हुए जबकि परकाश देवी को शेंचा जी के दर्शन हुए शेंचा जी ने उसे बचन किया पुटर तुझे आठ बजे ले जाएंगे उसने उसी वक्त सूबा राम को बता दिया प्रांतू सूबा राम ने यह सच नहीं माना क्योंकि उसे ना तो बिमारी थी और ना ही कोई तक्लिफ थी उस दिन सूबा सूबा राम ने दरवार की सेवादार माता रखी को परकाश देवी के पास बिठा दिया क्योंकि बेहै किसी गैर सरसंगी से जहां तक कि अपने परवारिक गैर सरसंग्यों से भी बात नहीं करती थी उसने माता रखी को बताया कि मेरा हिसाब कीताब हो रहा है मैं तुलदी पईया मैं ने आठ बजे चले जाना है उसने बातें करते-करते ठी आठ बजे नारा धंदन सत्कुरू तेरा ही आस्रा बोलकर चोला शोड़ दिया उस दिन जब माता परकास लेवी का मरितिक श्रीर चमचान गाट में ले जाया गया तो सर्षा शेर की साथ संगत तथा रिष्टेदार सबंदी सभी धंदन सत्कुरू तेरा ही आस्रा के नारे लगाते हुए चमचान गाट तक गए फिर पांच में दिन उस पर थाये नाम चक्चा हुई श्यांचा जी से आगया लेकर प्रेमी सूबाराम ने उसके फूर जाने अस्तियां बियास दर्या में डाल दी सूबाराम अपनी पत्नी के फूर दर्या में डालने के बाद जब सरसद दर्वार में आया तो उस समया शैंचा जी सेवादारों से सचखंड हाल की बिल्डिंग के पीछे मिट्टी कटवा रहे थे तो सूबा राम ने शैंचा जी को नमन करते हुए नारा बोला शैंचा जी ने फरमाया सूबा तेरी औरत का इतना प्रेम था वो सीधी सचखंड गई फिर शैंचा जी ने सभी प्रेमियों को हिदायत देते हुए फरमाया जब भी कोई सासंगी चोला छोड़े तो उसके रिष्टेदारों को रोना दोना नहीं चाहिए सत्गुर के नारे लगाने चाहिए खुशी मनानी चाहिए कि बहे जीव छरीर के बंदनों से मुब्त होकार अपने निजगर गया है धन धन सत्गुरू तेरा सियास्टा धन धन सत्गुरू तेरा सियास्टा